Next is second order energy correction. इसमें हमने लैम्डा स्क्वायर को जब इक्वेट किया था तो हमारे पास ये एक्सप्रेशन बनी थी, हैमिल्टोनियंस मैंने एक साइड पे और एनर्जी सारी दूसरी साइड पे लिखी हैं। तो इसमें भी हम सबसे पहला स्टेप जो करेंगे वो यही करेंगे जैसे हमने फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी करेक्शन में किया था कि हम बोथ साइड्स पे psi M zeroth order historic complex conjugate जो शो करता है को मल्टीप्लाई करेंगे ऑन द लेफ्ट साइड, ठीक है। लेफ्ट साइड मतलब यहाँ पे ये अपीयर होगा, सबके लेफ्ट साइड्स पे अपीयर होगा, क्योंकि आप लेफ्ट साइड पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं या राइट साइड पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं दैट मैटर्स टू, क्योंकि यहाँ पे आपके पास ये हैमिल्टोनियन एक ऑपरेटर है जो कि अप्लाई हो रहा है। तो तो हम लेफ्ट हैंड साइड पे अप्लाई करेंगे, इसको अप्लाई करेंगे और इंटीग्रेट करेंगे overall space. And when we do this तो एज प्रीवियसली ये सारे के सारे केट ब्रा नोटेशन में हम लिखेंगे और लिखने के नतीजे uh, लिखना ऐसा होगा कि ये जो हिस्टेरिक वाला पार्ट था हम फर्स्ट में लिखेंगे, ठीक है। इसको लिखने की अब स्टार की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे आ, आ, इस ब्रा सेक्शन में लिख चुके हैं। फिर आता है ये ऑपरेटर जो आप अप्लाई कर रहे हो, फिर लाइन एंड देन आप ये सेकंड जो वेव फंक्शन जो इसमें आ रहा होता है, ठीक है। प्लस यहाँ पे भी सेम करेंगे, थ्री हमारे पास एंटिटीज़ हैं तो तीनों के लिए हमें फिर फर्स्ट में यही आएगा क्योंकि सबके लेफ्ट हैंड साइड में ये है। देन ऑपरेटर जिसे एच प्राइम में कह दूँगी, एच प्राइम कह देते हैं या एच डबल प्राइम भी कह सकते हैं लास्ट में हम, क्योंकि वो चेंज करते हुए डबल प्राइम में यूज़ कर लेती हूँ। और साई एन ऑफ वन, ठीक है, equals E N of zero, because it's a constant quantity तो ये बाहर ही रहेगी, यहाँ पे आएगा साई एम ऑफ ज़ीरो, और क्योंकि टू ही वेव फंक्शंस हैं तो ये इनका स्केलर प्रोडक्ट सिंपली आ जाएगा। इसी तरह ये भी हम लिखेंगे और ये सारी टर्म्स इसी तरह से आ जाएंगी। ये E N of two psi M of zero psi N of zero, okay. इसमें भी जो स्टेप्स होंगे वो ऑलमोस्ट सिमिलर स्टेप्स होंगे। और इसमें uh, अगर हम देखें तो before we move next we can solve this one. इसको सॉल्व नहीं किया जा सकता। पहले भी मैंने बताया था कि जो हैमिल्टोनियन है वो जिस ऑर्डर का है वो उसी ऑर्डर के uh, जो वेव फंक्शन है, मतलब इस तरह की नोटेशन को यूज़ करते हुए, आइगन वैल्यू इक्वेशन को यूज़ करते हुए हम उसी ऑर्डर का अगर वेव फंक्शन हो ना उस पर अप्लाई करके आप डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हो। गाइस, इस तरह के इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए या इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए इनका पता होना फिर इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हैमिल्टोनियन जो है थोड़ा डिफरेंट है, तो दैट्स वाई ये आप इस तरह से नहीं कर सकते। लेकिन इस तरह की अगर सिचुएशन है, ये हमने पहले से ही डिफ़ाइन की होती है ना कि ये इस तरह से है तो ये इसकी आइगन वैल्यू, ये कुछ सिंपल सी हैं जिनका हमें पता है कि ये ऐसे ही होंगे, लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जिनमें कुछ अननोन सा आ जाता है, जैसे ये अननोन है तो इसको आप सॉल्व नहीं कर सकते, इसको कर सकते हैं क्योंकि इसको इस पर अप्लाई करते हुए तो वही यहाँ पे हम इसकी परम्यूटेशन करेंगे, इसको इधर लाएंगे, इसको इधर लाएंगे एंड होल इसको मैं सॉल्व करती हूँ, अगेन मैं ये कर रही हूँ जस्ट फॉर दोज जो यही वीडियो देख रहे हैं। तो यहाँ पे ये मैं इसकी शफलिंग कर रही हूँ, इसको मैं इधर ले आती हूँ और इसको इधर, तो यहाँ पे ये एन आ जाएगा और यहाँ पे ये टू और ये एच नॉट जो है ये इस पे अप्लाई हो जाएगा और इसका होल कॉम्प्लेक्स कंजुगेट क्योंकि हमने इनकी शफलिंग की है। तो यहाँ पे ये साई एन ऑफ टू तो एज इट इज़ आ जाएगा, यहाँ पे आइगन वैल्यू इक्वेशन आ जाएगी और ये हमारे पास आ, ये बन जाएगा। और अगेन इनकी शफलिंग कर देते हैं और ई एम ऑफ ज़ीरो को बाहर ले आते हैं क्योंकि वो एक कांस्टेंट क्वांटिटी है। तो शफलिंग करेंगे तो कॉम्प्लेक्स कंजुगेट अगेन ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास वैल्यू आ चुकी है and will put this value right there. और यहाँ पे पुट करने के बाद अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो ये मैं इतनी छोटी सी वैल्यू अगेन लिख चुकी हूँ और यहाँ पे हम ये देख चुके हैं। अब इसमें इंसर्ट करते हैं हम m is equals to n, ठीक है। तो अब मैं इसमें डायरेक्टली इंसर्ट करने वाली हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं इसे <laughs> दोबारा इतनी लंबी वैल्यू को नहीं लिख सकती। तो ये जहाँ जहाँ m था वहाँ पे अब मैंने n कर दिया है, m is equals to n situation कर दी है। और हमने इंटरमीडिएट नॉर्मलाइजेशन कंडीशन देखी थी जिसमें हमने देखा था कि ये जो है आपके पास अगर इस तरह की सिचुएशन बनती है ऑफ ज़ीरोथ ऑर्डर है और उसका स्केलर प्रोडक्ट आ रहा है with some other order solutions, ठीक है, अदर ऑर्डर सोल्यूशन, ये एन एन ही है, ठीक है, और ये अदर ऑर्डर सोल्यूशन के साथ एंड सो ऑन, ये सारे के सारे ज़ीरो होंगे, ठीक है। तो ये हमने देखा था और तो ये वाली सिचुएशन ये ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है, दिस इज़ अनचेंज्ड, ये भी ज़ीरो हो जाएगा, okay, this will become zero two, ये नहीं ज़ीरो होगा क्योंकि ये हम देख सकते हैं कि ये नॉर्मलाइजेशन कंडीशन बन जाती है क्योंकि ये दोनों सिमिलर फंक्शंस हैं, for similar functions here this is equals to one, okay. तो यहाँ पे वन पुट करेंगे ई एन ऑफ टू, बाकी सारा ज़ीरो और ये एक बच गया। तो this E N of two which is second order correction and that is what we needed, वो हम फाइंड आउट कर चुके हैं and that is equals to this, okay. ये क्वांटिटीज़ क्या हैं, ये पर्टर्बेशन है, ये अनपर्टर्ब सिस्टम का एनर्जी आइगन, अनपर्टर्ब सिस्टम का आइगन फंक्शन है जो कि नॉन होता है, और this is the first order correction of wave function जो कि नॉन है स्टिल, जो कि हमें पता है, हमने प्रीवियसली इसको फाइंड आउट कर लिया था। अब इसमें एक और बात यहाँ पे कही गई है कि अगर आपको फर्स्ट ऑर्डर सोल्यूशन गिवन आपको पता है, फर्स्ट ऑर्डर सोल्यूशन आपको अगर पता है तो आप टू इंटू वन प्लस वन, ठीक है, ये वन इस फर्स्ट ऑर्डर को शो कर रहा है, तक के एनर्जी करेक्शंस को फाइंड आउट कर सकते हैं अगर आपको एटलीस्ट इस ऑर्डर का सोल्यूशन पता हो, ठीक है, ये वाला। तो ये अगर two into one plus one करें तो ये थ्री बनता है। तो आप थर्ड ऑर्डर एनर्जी करेक्शन तक फाइंड आउट कर सकते हैं by having a knowledge of at least this wave function. This wave function, first order energy correction, first order wave function correction suffices uh, to determine the third order correction. ठीक है, या फिर अगर आपके पास kth order wave function correction given है, ठीक है, केथ ऑर्डर, तो आप टू के प्लस वन तक की एनर्जी करेक्शंस को फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका ये मतलब हुआ कि अगर आपको ये पता है कि ये सेकंड ऑर्डर एनर्जी करेक्शन क्या, second order wave function correction क्या है, तो आप two into two plus one which is two into four plus one five fifth order energy correction तक zero one two three four five energy correction तक फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे एक बात कही गई है। तो अभी यहाँ पे साई एन ऑफ वन की वैल्यू हमें पता है कि क्या है, हम यहाँ पे इंसर्ट करते हैं तो देखते हैं कि क्या होता है। तो ये फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी करेक्शन की वैल्यू थी, ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी करेक्शन की। वहाँ पे हमने नेगेटिव साइन पहले यूज़ किया था, यहाँ पे E M minus E N किया था ना, तो ये मैंने नेगेटिव साइन को इधर मल्टीप्लाई कर दिया नीचे डिनोमिनेटर में, तो E N minus E M कर दिया, ठीक है। ये आप जब वो देखेंगे वैल्यू तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे अब इसको इंसर्ट करते हैं इस एक्सप्रेशन में, ठीक है। तो ये मैं इंसर्ट करती हूँ और देखते हैं कि लास्ट में हमें क्या फॉर्म मिलती है। तो ठीक है, ये सारी वैल्यू हम अगर इसमें इंसर्ट करें, मैं सारी की सारी लिखती हूँ, psi m of zero and expectation value here, ये सारी टर्म इसमें आएगी, divided by E N of zero minus E M of zero. Now you all may agree कि expectation value is something constant, okay, और ये डिफरेंस भी कांस्टेंट क्वांटिटी होती है। तो expectation value is always a constant number that you get and this is constant number two. तो जो कांस्टेंट क्वांटिटीज़ होती हैं आप उन्हें बाहर ले लेते हो, तो summation and this whole constant quantity comes out of this notation, ket bar notation, and हम जो हमें मिल जाता है एज अ रिजल्ट ये बाहर आ गया एंड ये E N of zero minus E M of zero and we are left with psi m of zero this, okay, and this notation and for this notation ये जो पार्ट है, तो ये हमारे पास सेकेंड ऑर्डर एनर्जी करेक्शन आ चुकी है जिसमें आ, सिर्फ ज़ीरोथ ऑर्डर सॉल्यूशंस मौजूद हैं, ज़ीरोथ ऑर्डर वेव फंक्शंस मौजूद हैं एंड ज़ीरोथ ऑर्डर एनर्जी मौजूद हैं। तो ये आप सब देख सकते हैं। इसमें सिर्फ इंसर्टिंग करेंगे हम, वैल्यूज़ की इंसर्शन करेंगे और हमें रिजल्ट्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये बिल्कुल दोनों सिमिलर हैं, लेकिन ये बस वैल्यूज़ इधर उधर हैं। तो ये कुछ ऐसा ही नहीं है कि कॉम्प्लेक्स कंजुगेट और multiply by simpler value. For example मैं इनकी वैल्यूज़ की शफलिंग कर देती हूँ, किसी एक की कर देती हूँ, मैं let's say इसकी कर देती हूँ, तो ये एम इधर ले आती हूँ, एन इधर ले आती हूँ, तो इसका होल कॉम्प्लेक्स कंजुगेट बन जाएगा, राइट।
इसका होल कॉम्प्लेक्स कंजुगेट बन जाएगा। मैंने वैल्यूज़ की शफलिंग की। अब ये दो वैल्यूज़ बिल्कुल इक्वल हो चुकी हैं, एक कॉम्प्लेक्स कंजुगेट और एक सिंपल है। तो हम इस चीज़ को कैसे लिखते होते हैं, ब्रैकेट्स, इस तरह की स्ट्रेट ब्रैकेट्स, और जो ये सिंपल क्वांटिटी जो दोनों में कॉमन हमने बना दी है वो आ, ये एंगल ब्रैकेट क्लोज का होल स्क्वायर जो कि शो करता है इसका कॉम्प्लेक्स कंजुगेट मल्टीप्लाई बाय ये simple value E N of zero minus E M of zero, okay, and this is equals to E N of two second order energy correction. और इस टर्म को उन्होंने आगे एच एन एम का नाम दे दिया, ये वाली टर्म जो है एच एन एम प्राइम का इन्होंने नाम दे दिया है उसका, क्योंकि इसमें एम और एन दोनों यूज़ हो रहे हैं और ये कुछ पर्टर्बेशन के रिलेटेड है, दैट्स वाई। और यहाँ पे क्योंकि प्राइम वाला ये यूज़ किया गया है तो यहाँ पे एच प्राइम और एन एम शोज़ के this is like M N पे डिपेंड कर रहा है। तो इनकी फिर जो फाइनल एनर्जीज जो हैं वो हमने एक्सप्रेस कर दी हैं as the zeroth order solution plus the first order solution and plus the second order solution, और लैम्डास को वन कर दिया है हमने। तो यहाँ पे ई एन ऑफ नॉट तो एज इट इज़, ये अगर फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी करेक्शन में ये अंदर वाली टर्म आ रही थी जिसे हमने एच एन एम प्राइम का नाम दिया हुआ है, तो ये मतलब इन्होंने एज नोटेशन में लिखा हुआ है, that's why I am telling you this notation, otherwise तो वो भी पता होना इज़ इनफ, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट एनर्जी एक्सप्रेशन और ये करेक्शन है, second order correction, first order correction ये थी।
ये जो फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी करेक्शन थी इनमें दोनों में एन आ रहा था, दोनों में एन था, ठीक है, इसलिए ये एन एन इसका वहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है। वहाँ पे जो हमने फाइंड आउट की थी फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी करेक्शन वो इस तरह से थी, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों एन है इसलिए यहाँ पे H N N prime prime from this, और यहाँ पे प्राइम यूज़ कर सकते हैं क्योंकि लेमडा इक्वल्स वन कर दिया तो ये H double prime equals H prime ही है, तो इसमें आपने कन्फ्यूजन नहीं होनी आपकी होनी चाहिए। तो ये एक ही बात है, एच प्राइम यूज़ कर रही हूँ मैं या एच प्राइम प्राइम यूज़ कर रही हूँ, ठीक है, ये एक ही बात होगी। तो यहाँ पे एच एन एन प्राइम और ये एच एन एम प्राइम और ये इसका होल, क्योंकि इसमें दोनों डिफरेंट है। इस तरह से डेरिवेशन पार्ट हमारा ख़त्म हो जाता है। हमने first order energy correction, second order energy correction and first order wave function correction को फाइंड आउट कर लिया है, वही हमने करना था। तो derivation part is done. Now I will upload some of the problems related to these stuff.